ओके, तो ये वाला जो वीडियो है यहाँ पर मैं जो है one piece के उन कैरेक्टर्स के बारे में बात करूंगा जो कि एक्चुअल में तो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हैं, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा Underrated भी हैं। अब देखो वो कैरेक्टर्स जो है रॉजर व्हाइटबियर्ड लेवल के सभी के सभी नहीं हैं, लेकिन हाँ जितना one piece के फैंस उन्हें स्ट्रांग समझते हैं वो उससे ज़्यादा तो स्ट्रांग है ही। मैं इस चीज़ को बताने वाला हूँ। और देखो ये कोई रैंकिंग वीडियो नहीं है, जिस वजह से ये मत मान लेना कि जो कैरेक्टर पहले आया और जो कैरेक्टर बाद में आया बाद वाला उससे ज़्यादा स्ट्रांग है, because ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है और ये कोई रैंकिंग वगैरह नहीं है। अगर तुम मेरे बात से एग्री करते हो तो भी अच्छी बात है, नहीं करते हो तो भी अच्छी बात है। तुम अपनी राय कमेंट बॉक्स में दे सकते हो, नाराज होने वाली बात नहीं है। तो चलो बात करते हैं। सबसे पहला बंदा जो कि मेरे हिसाब से आता है वो है मार्को द फिनिक्स। अब ये वाला जो चीज है ना, ये लिस्ट में देखने के बाद बहुत सारे लोग बोलेंगे भाई ये कैसे हो सकता है, मार्को तो स्ट्रांग है यार। हाँ मैं भी मानता हूँ और सब मानते हैं कि मार्को स्ट्रांग है because वो व्हाइट बियर्ड का फर्स्ट डिवीजन कमांडर था। लेकिन सच सच मुझे बताना, क्या मार्को को उतना ज्यादा स्ट्रांग समझा जाता है जितना वो एक्चुअल में है? ज्यादातर one piece फैन से अगर तुम पूछो ना, अगर भाई तेरे को किंग या मार्को में कौन ज्यादा स्ट्रांग लगता है, या फिर बैन बैकमैन या मार्को में कौन ज्यादा स्ट्रांग लगता है, वो बात अलग है बैन बैकमैन का हमें फुल पोटेंशियल दिखाया नहीं गया है, लेकिन फिर भी वो लोग मार्को के बजाय दूसरे बंदे को प्रिफर करेंगे। अब देखो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो बैन बैकमैन काफी ज्यादा स्ट्रांग होगा वगैरह वगैरह, ये सारी चीजें जो है नहीं है, मतलब समझो मैं क्या कहना चाहता हूँ। अब देखो मैंने बहुत सारे लोगों के मुंह से सुना है कि मार्को स्ट्रांग है बट not king level. अब देखो ये चीज होने का रीजन क्या है बताता हूँ। देखो मार्को को हमने फाइट करते हुए देखा है, लेकिन कभी भी इसके द्वारा अपने ओपोनेंट को हराते हुए नहीं दिखाया गया। बहुत बार ऐसा सिचुएशन आया कि इसने अपने ओपोनेंट के खिलाफ डोमिनेट किया है, तो वहीं पर बहुत बार ऐसा भी सिचुएशन आया है कि इसके ओपोनेंट ने इसके खिलाफ डोमिनेट किया है। Best example Rayleigh and Garp. लेकिन ये बंदा इतना भी ज्यादा वीक नहीं है because इस बंदे ने किंग एंड क्वीन दोनों को संभाल लिया था। लेकिन फिर भी बहुत सारे फैंस ऐसे हैं। अब देखो ये सब मानने वाली बात होती है क्योंकि एट द एंड वो ओडा की मर्जी है कौन किसको ज्यादा स्ट्रांग दिखाएगा। लेकिन यार देखो ज्यादातर फैंस मानते हैं कि किंग मार्को से ज्यादा स्ट्रांग है because king जो है ड्यूरेबल है काफी ज्यादा। साथ ही साथ देखो किंग का हमें पोटेंशियल देखने को मिला था वानो कुनी आर्क में। अब देख भाई वो एंटागोनिस्ट के साइड में है तो उसका तो हमें पोटेंशियल देखने को मिलेगा ही, because जोरो का ओपोनेंट है यार। अगर जोरो का ओपोनेंट स्ट्रांग नहीं होगा तो फिर देखने का क्या मजा। Because one piece fans के बीच में लूफी के बाद शायद अगर किसी का फाइट फैंस ज्यादा इंजॉय करते हैं ना तो वो है जोरो का। एंड मुझे भी जोरो का फाइट देखने में बहुत मजा आता है। मांगा में जब जोरो और किंग का फाइट हुआ था मुझे बहुत मजा आया था, वो वाला चैप्टर मुझे बहुत पसंद आया था।
एंड एनिमे में भी वो चीज़ आएगा। लेकिन मार्को का हमने फुल पोटेंशियल नहीं देखा है एंड इस बंदे का अवेकनिंग भी आना बाकी है, तो देखते हैं आने वाले टाइम पे फ्यूचर में ओडा इसको कितना ज़्यादा हमें स्ट्रॉन्ग दिखाते हैं। लेकिन अकॉर्डिंग टू मी मुझे ये बंदा बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लगता है। वन बी वन में ये किंग या फिर क्वीन दोनों को हरा देगा अगर वन बी वन होता है तो, क्योंकि इस बंदे ने दोनों को संभाल लिया था। नेक्स्ट जो कैरेक्टर जिसका पावर मुझे Underrated लगता है वो भी काफी ज्यादा, वो है बोआ हैनकॉक। इसकी बाउंड्री पहले के टाइम पे 80 मिलियन बैरीज हुआ करती थी जब ये वॉरलॉर्ड थी। अब देखो जब कोई कैरेक्टर वॉरलॉर्ड बनता है ना तो उसका बाउंटी जितना पहले था ना उतने में ही उसको रोक दिया जाता है, आगे बाउंटी बढ़ता नहीं है क्योंकि ये मरीन्स या फिर वर्ल्ड गवर्नमेंट की चमचागिरी करती है, एक तरह से उनके लिए काम करती है। लेकिन जब वॉरलॉर्ड सिस्टम बंद हुआ इसके बाद इसकी बाउंटी जो है हमें दी गई 1.659 बिलियन बैरीज। भाई इसी से तुम अंदाजा लगा लो कि वर्ल्ड गवर्नमेंट इसे एक थ्रेट के रूप में किस हद तक देखती है। साथ ही साथ अभी तक इसके पीठ में जो वो स्लेवरी वाला जो सिंबल है वो वर्ल्ड गवर्नमेंट ने देखा नहीं है। अगर भाई इन्हें पता चल गया ना ये पहले सेलेस्टियल ड्रैगन की स्लेव हुआ करती थी, वर्ल्ड गवर्नमेंट भी लाइक एक बिलियन और बढ़ा दिया जाए। वैसे जो कुछ भी हो ये कैरेक्टर भी काफी ज्यादा Underrated है। क्यों, मैं बताता हूँ। अब देखो यार one piece में किसी का भी पावर जो है बाउंटी के हिसाब से नहीं बताया जाता है, पर हाँ मैं खुद हैरान हो गया था जब इसका बाउंटी रिवील हुआ था कि बोआ का बाउंटी यार डेढ़ बिलियन से ऊपर चल गया। सच में मैं 700-800 तक सोचा था लेकिन ये उसका डबल निकला। वैसे जो कुछ हो, इस लड़की ने अभी तक अपना ट्रू पोटेंशियल नहीं दिखाया, because ये जब भी फाइट करती है ये अपने डेविल फ्रूट से ज्यादा फाइट करती है, because जो भी बंदा इसको देखता है भाई फ्लैट हो जाता है, फिर उसके बाद ये उसको पत्थर बना देती है। लेकिन अभी तक ये लड़की जो है अपने हाकी को यूज नहीं किया। साथ ही साथ ये उन चुनिंदा कैरेक्टर्स में से एक है जिसके पास तीनों टाइप ऑफ हाकी है। एंड फ्यूचर में जब मैं इसको फाइट करते हुए देखूंगा ना, क्या ये सेक्सी लेडी एक योंको के कमांडर लेवल है? हाँ भाई है, मुझे ऐसा लगता है। प्लस देखते हैं ये अमेज़न लिली छोड़ के कहाँ गई है, हो सकता है ये लूफी के पास आए, पर कहाँ जाती है वो मैं देखना चाहता हूँ। मेरे हिसाब से इसको लूफी का ग्रैंड फ्लीट ज्वाइन कर लेना चाहिए, फिर मजा ले जा करके भाई हमला करेगा, बिकॉज ग्रैंड फ्लीट में उंगली करना भाई मतलब ऐसे ही उसमें बहुत सारे पायरेट्स हैं, स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग पायरेट्स हैं, लेकिन फिर वो लूफी के साथ भी पंगा हो जाएगा। चलो वो सब तो हो गया बाद का बात, लेकिन बोआ स्ट्रांग है एंड इसका एक्चुअल स्ट्रेंथ मेरे हिसाब से देखने को मिलना बाकी है। नेक्स्ट जो कैरेक्टर मुझे लगता है वो है यामाटो। अब देखो यामाटो हमें फाइट करते हुए दिखाई गई थी काइडो के खिलाफ, लेकिन इसका एक्चुअल स्ट्रेंथ का लिमिट क्या है, ये कितनी ज्यादा स्ट्रांग है अभी के टाइम पे, ये बात हमें नहीं दिखाया गया। जो बात मैंने मार्को के टाइम पे कहा था कि भाई ये स्ट्रांग है, लेकिन ये जिस भी ओपोनेंट से लड़ा है, भले ये उसके खिलाफ डोमिनेट किया है या फिर मार खाया, जो कुछ भी हुआ है, फाइट किया, अपना पावर शो किया है, लेकिन अभी तक किसी को हराते हुए नहीं दिखाया गया।
जिस वजह से हमें इसका एक्चुअल स्ट्रेंथ बताया ही नहीं गया कि ये कितना ज्यादा स्ट्रांग है। और वैसा ही सेम सीन ना यामाटो के साथ भी होता है। इसके हाथ में हथकड़ियां थी, लेकिन फिर भी ये जो है कॉन्कर हाकी कोट करके राइमा हाकी मार गई थी उल्टी को। और उसके बाद फिर जब इसकी हथकड़ियां खुली थी, ये अपने हाइब्रिड फॉर्म में आने के बाद तुम लेटेस्ट एपिसोड देखे होगे भाई, कमाल का एनिमेशन था, उसमें जो है इसने काइडो के खिलाफ फाइट किया था एंड हाँ दोनों का राइमा हाकी देखने में मजा आ गया था। वैसे ये काइडो की डॉटर है तो इसका स्ट्रांग होना जायज है, ये फ्यूचर में आगे जाके एक योंको लेवल कैरेक्टर बनेगी, लेकिन अभी के टाइम पे मुझे लगता है कि ये एक योंको के कमांडर लेवल तो है ही, और वो भी कोई ऐसे वैसे कमांडर लेवल नहीं, मुझे ये फर्स्ट या सेकंड डिवीजन कमांडर लेवल जितना तो ये लगती ही है। एंड अभी तक इसका डेविल फ्रूट अवेकनिंग भी दिखा नहीं है, वैसे काइडो का भी नहीं दिखा। वैसे जो कुछ भी हो, नेक्स्ट बढ़ते हैं जो कि मेरे हिसाब से आता है डॉन चिंजो। एंड ये जो बुढ़ा है, देखो 500 मिलियन बैरीज है भले इसके ऊपर, लेकिन जैसे ही लूफी योंको बना है भाई, आजकल मिलियन बैरीज का कुछ वैल्यू नहीं रह गया। सबकी बात यार बिलियंस में ही होती है। फैंस ऐसा मान लिए कि यार मिलियन बाउंटी वाला तो कुछ नहीं है, और ऐसा सिर्फ तुम्हारे साथ नहीं है, मुझे भी ऐसा लगता है। लेकिन ये बुढ़ा स्ट्रांग है, हमें इस बुढ़े का पोटेंशियल नहीं देखने को मिला। हमें इसके दो फाइट्स जब भी दिखाया गया है भाई, इसका सर का जो वो नुकीला वाला हिस्सा है उससे रिलेटेड ही दिखाया गया। एक बार दिखाया गया जब भाई गार्प ने इसका पूरा चपटा कर दिया था, सेकंड बार भाई लूफी ने दोबारा से ठीक कर दिया। लेकिन इस बुढ़ऊ के पास भी यार तीनों टाइप ऑफ हाकी है एंड जिस लेवल का ये बुढ़ा नजर आ रहा है भाई, बंदे के पास नॉलेज होगा और बढ़िया से यह हाकी यूज करना भी जानता होगा। वैसे फिलहाल के टाइम पे ये जो है लूफी के ग्रैंड फ्लीट में है, जिस वजह से फ्यूचर में जब लूफी जो है फाइट करेगा एक बड़ी वाली वॉर में, तो ये बंदा भी फाइट करता हुआ नजर आएगा और वहां पर हो सकता है हमें इस बुढ़ऊ का अभी के टाइम पे फुल पोटेंशियल भी देखने को मिले। नेक्स्ट कैरेक्टर जो मुझे लगता है ये भी जो है लूफी के ग्रैंड फ्लीट में से ही आता है, वो कोई और नहीं, वो है कैवेंडिश। अब देखो ये जो बंदा है ना भाई, जिस तरह का ये अपरिचित वाला पावर रखता है, अगर ये सो जाए ना, इससे दूर रहना, इसके सामने मत जाना, बिकॉज फिर ये तुम्हारे लिए काल है। एंड इसका पावर हमें एक्सप्लेन तो नहीं किया गया है और इसका हमने ट्रू पोटेंशियल भी नहीं देखा है उतने अच्छे से, लेकिन मेरे हिसाब से ये बंदा स्ट्रांग ना हो मेरे को नहीं लगता, बिकॉज ओडा ने इसको एक यूनिक सा एबिलिटी दिया, यूनिक सा पावर दिया है। एंड फ्यूचर में जब ये बंदा फाइट करता हुआ नजर आएगा, बिकॉज ये भी ग्रैंड फ्लीट का ही एक मेंबर है, तो हो सकता है हमें इसके पावर को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया जाए, इसके बारे में जानने को मिले। एंड ओडा ऐसे ही किसी खास तरह के कैरेक्टर को छोड़ नहीं देगा। तो मैं इसकी पावर देखने के लिए एक्साइटेड हूँ एंड ये भी जो है काफी ज्यादा स्ट्रांग होगा। नेक्स्ट क्रोकोडाइल। अब देखो यार, ये जो मगरमच्छ है रेगिस्तान में रहने वाला मगरमच्छ है, ये बंदा कितना ज्यादा स्मार्ट है मुझे बताने की जरूरत नहीं है, बिकॉज इसने क्या नहीं किया था भाई। सिविल वॉर छिड़ जाता अगर लूफी नहीं गया होता एलाबास्टा में, अब देखो इस बंदे को लोग काफी ज्यादा वीक मानते हैं बिकॉज ये जो है वीक लूफी से हार गया था, लेकिन हम सबको ये नहीं भूलना चाहिए कि पानी इसकी कमजोरी है। बट ये जो बंदा है ना भाई, मरीन फोर्ड में इसने दिखाया था क्यों ये फॉर्मर वॉरलॉर्ड है एंड इंटेलिजेंट तो है ही, बट साथ ही साथ इस बंदे में हिम्मत है कि जा करके भाई ये व्हाइट बियर्ड को चैलेंज कर सकता है। हाँ वो बात अलग है कि प्राइम व्हाइट बियर्ड इसको मछली का कांटे की तरह यूज कर सकता है, लेकिन ये बंदा सच में स्ट्रांग है। भले ही हम इसको अंडर एस्टिमेट करते हैं पर ये बंदा किसी से भी डरता नहीं है, जिससे तिससे जाके भिड़ता रहता है। एंड फ्यूचर में ये बंदा भी फाइट करता हुआ नजर आएगा क्योंकि ये क्रॉस गिल्ड बना है यार, और उसके साथ इसका पार्टनर में हॉकाई मी हॉक है जो कि वर्ल्ड का स्ट्रॉन्गेस्ट स्वॉर्ड्समैन है। अब जब फ्यूचर में दिखेगा ये बंदा तब मजा आएगा देखने में, लेकिन फिलहाल के लिए इतना ही है। इसके बाद जो नेक्स्ट कैरेक्टर आता है मेरे हिसाब से वो है बिग मॉम। अब देखो यहाँ पर बहुत सारे लोग बोलेंगे भाई तुम मजाक कर रहा है क्या। देखो बिग मॉम हमें स्ट्रॉन्ग दिखाई गई और हमें पता है कि वो एक योंको लेवल कैरेक्टर है, वो योंको पहले थी, लेकिन फिर लॉ एंड किड से हारने के बाद वो अब एक योंको नहीं रही। लेकिन एक बात बताना, ये बुढ़िया तुम्हें बाकी योंकोस के मुकाबले क्या ये तुम्हें स्ट्रांग लगती है? नहीं लगती उतनी ज्यादा, बिकॉज बहुत सारे लोग इसको वीकेस्ट योंको मानते हैं, पर ऐसा नहीं है बिकॉज ये ओल्ड एज में थी। लेकिन फिर भी ये कैरेक्टर को ओडा मेरे हिसाब से उतना ज्यादा स्ट्रांग अभी तक नहीं दिखा पाया है जितना इसका एक्चुअल स्ट्रेंथ है। एंड फ्यूचर में हो सकता है अगर बुढ़िया जिंदा बचती है तो हमें फुल पोटेंशियल देखने को मिले, बट इस कैरेक्टर को भी ओडा ने जो है वीक दिखाया है। इसके बाद जो नेक्स्ट कैरेक्टर आता है इसे ओडा ने वीक नहीं दिखाया है, लेकिन ये Underrated है काफी ज्यादा, बिकॉज जितना इस बंदे का स्ट्रेंथ होना चाहिए था उतना हमें कभी भी ऐसा दिखाया नहीं गया है या फिर ऐसे बड़े-बड़े स्टेटमेंट नहीं दिए गए हैं, एक दो छोड़ करके। मैं बात कर रहा हूं फॉर्मर फ्लीट एडमिरल सेनगोकू की। इसका भी जो डेविल फ्रूट है वो भी हितो हितो नोमी है एंड इसका जो डेविल फ्रूट है वो उसे पावर देता है एक जायंट से बुद्धा वाले फॉर्म में जाने का। एंड भाई इस फॉर्म में जाने के बाद इस बंदे ने ब्लैक बियर्ड जो कि व्हाइट बियर्ड का डेविल फ्रूट लेके आया था एंड उसकी पावर को यूज कर रहा था, उसको भाई वन साइडेड करके गंदी तरह से कूटा था एंड हद लेवल मारा था यार, क्या ही कहूँ, बहुत गंदा पिटाया था वो। एंड ब्लैक बियर्ड शायद उसका डेविल फ्रूट लेने के बाद जिस तरह से व्हाइट बियर्ड का डेविल फ्रूट पावर लिया था और चौड़ चौड़ में आके इधर उधर शॉक वेव मार रहा था, वो सोचा होगा कि मेरे पास वर्ल्ड स्ट्रॉन्गेस्ट मैन का डेविल फ्रूट पावर आ चुका है, कौन ही आएगा लड़ने। एंड वो भूल गया था कि उसका बाप वहां पर है, और जिस हिसाब से सेनगोकू ने यार मारा था ना उसको, बहुत मजा आ गया था। साथ ही साथ पायरेट किंग गोल्डी रॉजर, जो कि उस वक्त पायरेट किंग नहीं बने थे, वो एक बात कहते हैं कि अगर तुम्हें मुझे पकड़ना है तो सेनगोकू या फिर गार्प को भेजो, मतलब रॉजर ये मानते थे कि अगर कोई बंदा मुझे पकड़ सकता, मरीन में है उतना ज्यादा पोटेंशियल, तो वो सेनगोकू है या फिर गार्प है, ये दोनों ही मुझे पकड़ सकते हैं। और भाई रॉजर का ये स्टेटमेंट ये बताता है सेनगोकू कितना ज्यादा स्ट्रांग था एंड अभी भी ये कितना ज्यादा स्ट्रांग है, भले ही ये बंदा कम लड़ता है। जब ये फ्लीट एडमिरल था तो दूसरों को ऑर्डर देता हुआ ज्यादा नजर आया था, वहीं अब ये रिटायर हो चुका है, दूसरों को ज्ञान देता हुआ ज्यादा नजर आता है। मरीन्स को गार्प की कहानियां सुनाने में इसका टाइम ज्यादा जाता है, लेकिन ये बंदा मुझे अच्छा लगता है एंड इसका पावर भी यार मस्त है। मैं इसको फ्यूचर में फाइट करते हुए देखना चाहता हूँ एंड मरीन के साइड से फाइट करते हुए नहीं देखना चाहता, पर जिससे भी ये फाइट करे ना, बताए कि मैं भी कोई वीक नहीं हूँ। वैसे इस वीडियो के फाइनल कैरेक्टर की बात करते हैं एंड साथ ही साथ बता देता हूं कि अगर तुम्हें इसका पार्ट टू चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलना, क्योंकि बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं one piece में, एक वीडियो में पूरा लिस्ट नहीं बन सकता है और इसी वजह से नेक्स्ट पार्ट चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलना। तो यार नेक्स्ट कैरेक्टर जो आता है वो कोई और नहीं, एडमिरल में सबसे ज्यादा फट्टू कैरेक्टर अरामाकी है। भाई इस कैरेक्टर के लिए ओडा ने इतने टाइम से हमें वेट करवाया एंड क्या निकला भाई, एक नंबर का फट्टू। और इसी वजह से इस कैरेक्टर को अभी के टाइम पे one piece फैंस उतना ज्यादा स्ट्रांग नहीं मानते हैं जितना बाकी के एडमिरल्स को माना जाता है, बिकॉज इसने अपना इमेज खराब कर दिया, नाक कटा के आया है ये भाई। जब अकाइनो इसको मना कर रहा था, फालतू के लफड़े में मत फंसना, झगड़ना मत किसी के साथ, ये बंदा लूफी का सर लाने की बात कर रहा था और उस वक्त लूफी एक योंको बन चुका था। उस वक्त भी ये लूफी का सर लाने का बात कर रहा था, वो एक योंको से लड़ने के लिए नहीं डर रहा था। लेकिन जब साइंस का जैसे ही कॉन्कर हाकी खाया भाई, ऐसे भागा हाथ खड़े करके पूरा एडमिरल का मरीन का नाक कटा दिया। हमें बहुत सारे एडमिरल्स दिखाए जा चुके हैं। किजारो भाई ये बंदा किसी से नहीं डरता। बेन बैकमैन ने जब गन ताना था, हाथ खड़े किया था, लेकिन दूसरे सेकंड में जाकर के भाई दूसरी जगह से गोली चला दिया था, गोली नहीं चलाया था, लेजर चलाया था। वही आओ कीजिए, ये तो भाई आकाइनो के सामने खड़ा हो गया था, ये तुमको लगता है ये डरेगा? फुजितोरा अंधा है, इसको दिखता ही नहीं है, लेकिन ये भी नहीं डरता किसी से। और अकाइनो इसका बात ही मत करो, ये तो सबसे झगड़ना चाहता है। लेकिन ये जो प्राणी है ना भाई, क्या कहूँ यार, डर के भाग गया था। वैसे भले ये फट्टू है लेकिन स्ट्रांग है, बिकॉज ये जिस हिसाब से यार एक छोटे से बीज से छोटा सा पौधा बन के यार और दोबारा से खड़े हो गया था पेड़ बन के, भाई जिस तरह से इसका जो डेविल फ्रूट पावर यार मस्त लगा था देखने में, ओपी लगा था। एंड जहां एक बड़ी वॉर छिड़ गई थी ओनिगाशिमा वॉर है, वहां पर आकाइनो इसके ऊपर भरोसा दिखा के इसको भेजा था, तो ये कोई वीक कैरेक्टर तो होगा नहीं, ये एक स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर ही होगा। साथ ही साथ बहुत सारे लोग इसको उस टाइम पे जोरो का बाप मान रहे थे बिकॉज ये भी हरे बाल वाला है, ग्रीन बुल, भाई क्या क्या कहा जा रहा था, पर इसका इमेज खराब है मानता हूँ, पर ये मेरा पर्सनल लिस्ट है, इस वजह से मैं फाइनल में इसको रख रहा हूँ। और तुम सब यार इस कैरेक्टर से रिलेटेड क्या अपनी राय रखते हो वो भी कमेंट बॉक्स में बता दो, मैं जानना चाहता हूँ, मुझे भी अच्छा लगेगा, जानने में मजा आएगा। एंड बस यही था आज के लिए। तुम सब जो है वीडियो को लाइक करना चाहो, सब्सक्राइब करना चाहो, वो सब फॉर्मेलिटी यार तुम्हारा मन है, करना करो, नहीं करना मत करो, वो कर देना। और हाँ, इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।